हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल तैयारी जीत में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा सातवीं के प्रोजेक्ट कार्य। यहाँ पर जो होने वाला है आपका वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 का पूरा हल यहाँ पर इस वीडियो में खंड आ और बा का पूरा हल देखने वाले हैं आप यहाँ पर कक्षा सातवीं के विषय हिंदी का, ठीक है। पूर्णांक कितने का रहने वाला है यहाँ पर? चालीस नंबर का। अभी तक आपको नहीं मिला है तो आप स्कूल से जाकर प्राप्त कर सकते हैं इसको। यही आपका जो चालीस नंबर का पूर्णांक होगा वह शेष का आपका पेपर होगा, ठीक है। ये यहाँ पर मिलना स्टार्ट हो चुके हैं सबके। आपको नहीं मिला है तो आपके स्कूल से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और आपके एग्ज़ाम कब से होंगे इसके बारे में भी मैंने वीडियो बना दी है, तो आप उसको जाकर भी देख सकते हैं और पता चला सकते हैं कितनी तारीख से आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं कक्षा छः, सात और पाँच और आठ के तो मैं पहले ही बता चुका था यहाँ पर। तो आइए इसको शुरू करते हैं, इसका खंड आ का सोल्यूशन पूरा देखना। तो यहाँ पर इस प्रकार से वर्कशीट मिलने वाली है आपको। यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर शाला का नाम लिखना है, यानी अपने स्कूल का नाम लिख दीजिएगा पूरा यहाँ तक। इसके बाद डाइस कोड आपको नहीं पता है तो आपके स्कूल में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर लिखना है शब्दों में, मतलब यहाँ पर अंकों में लिखना है, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच होता है तो यहाँ पर शब्दों में लिखना है, जैसे एक लिखेंगे, ठीक है, और यह दो लिखा है तो आपका दो लिखेंगे, जितना ऊपर डब्बे में लिखा है इस प्रकार से इसे लिख दी गई, ठीक है। यहाँ पर ये नियम दिए गए हैं, वो आपको क्या करना है यहाँ पर ध्यान रखते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ये नियम दिए गए हैं। इसके बाद ये चालीस नंबर का आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसमें देखने वाले हैं, पहला देखते हैं हम खंड आ का सोल्यूशन। तो खंड आ का सोल्यूशन देखते हैं तो पहला क्या दिया है हमारा, खंड आ में दिया गया है, इसको देख लीजिए अच्छे से। इसकी शुद्ध वर्तनी करनी है, शुद्ध वर्तनी मतलब शुद्ध रूप में लिखना है इसे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए किस प्रकार से लिखते हैं। तो पहला लिखना है, यहाँ पर लिखा है व्यायाम, तो कैसा लिखेंगे, इस प्रकार से लिख देंगे। इसके बाद सामर्थ्य देख लीजिए, निर्भर, यहाँ पर अक्षर, तो अच्छे से देख लीजिए, इसी प्रकार से आपको इसको भर लेना है, ठीक है। ये चालीस नंबर की रहने वाली है आपकी, अच्छे से इसको भरना है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है सेकंड, तो इसको देख लीजिए, इसको क्या दिया गया है, दिए गए एक वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखना है। तो यहाँ पर लिखा है मन को हरने वाला, ठीक है। तो मन को जो हरता है उसे क्या बोलते हैं, मनोहर। सत्य के लिए आग्रह, तो ठीक है, सत्य के लिए आग्रह होता है तो उसे क्या कहते हैं, सत्याग्रह, ठीक है। जिसकी तुलना ना की जा सके, यदि पढ़ना नहीं आया तो मैं पढ़ के बता रहा हूँ, आप उसके देख, जिससे तुल, जिसकी तुलना नहीं की जा सकती उसे क्या बोलते हैं, अतुलनीय, ठीक है। जिससे तुलना नहीं की जा सकती उसके क्या कहते हैं, अतुलनीय। इसके बाद जिसका कोई नहीं होता है उसे क्या कहते हैं, अनाथ। तो इनके आंसर देख लीजिए अच्छे से। सेकंड का क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर हो चुका है पूरा। इसके बाद क्वेश्चन तीसरा देखते हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, तो इसको पढ़ लीजिए। यहाँ पर क्या लिखा है क्वेश्चन को, बुंदेलखंड, बुंदेलखंड केसरी पाठ के आधार पर बताइए कि घोड़े को भले भाई, ठीक है, भले भाई की संज्ञा क्यों दी गई है। वर्तमान में यहाँ पर दिया गया है, इसको पढ़ लेते हैं। तो वर्तमान समय में आने वाले घोड़ों का उपयोग कहाँ कहाँ होने देखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया है, इसके आंसर देख लीजिए, यहाँ पर ये आंसर दिया गया है इसको, तो अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आप अच्छे से नोट डाउन कर लेंगे इसको, ठीक है। ये दो नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद, और इसको अच्छे से भर के आपको जमा करा देनी है। अगला क्वेश्चन दिया गया हमारा चौथा। इस चौथे वाले क्वेश्चन में क्या करना है इसमें, तो आपको ये खाली मिलेगा, तो यहाँ पर ये इस प्रकार का एक चित्र बना देना है आपको, ठीक है। यहाँ पर लिखा है पद्मासन का चित्र बनाते हुए इससे होने वाले लाभ अपनी सहायक, यहाँ पर सहायक वाचन पुस्तिका से खोज कर लिखिए, ठीक है। सहायक वाचन पुस्तिका में दिया पाँच नंबर का है ये, तो इस प्रकार चित्र बना लेंगे इसका।
इसके बाद इसके जो लाभ हैं उसको लिख देते हैं। तो ये रहे इसके लाभ, तो अच्छे से देख लीजिए इनको। तो ये लाभ लिख देना है आपको, ठीक है। ये रहे लाभ, अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा आप और इसी प्रकार से लिख देना है आपको। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। तो ये अच्छे से दिख रहा हो, पद्मासन लिखा है ये। पद्मासन घुटनों और कूल्हों के जोड़ों का लचीलापन बढ़ाता है। घुटनों और टखनों, टखनों किसे बोलते हैं? तो यानी घुटना आप जानते हैं, टखना होता है उसके, ठीक है। यहाँ पर मैं खिंचाव लाता है और उन्हें मजबूत बनाता है, ठीक है। इसके बाद श्रेणी, रीढ़, पेट और मूत्राशय उत्तेजित करता है, ठीक है। यहाँ पर ये उत्तेजित मतलब उनमें गति प्रदान करता है खून में। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं पांचवा। तो ये रहा पांचवा, पांचवा क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। तो पांचवा क्वेश्चन दिया है, कर्तव्य पालन पाठ के आधार पर बताइए कि हम सुख दुख के बंधन से मुक्त होने, मुक्त हो सकते हैं, कैसे मुक्त हो सकते हैं? एक विद्यार्थी होने के नाते आप क्या कर्तव्य हैं, ठीक है, आपके क्या कर्तव्य हैं। तो ये कक्षा मतलब सातवीं का पाठ है, ठीक है, इसको आप अच्छे से जाकर देख लीजिएगा या फिर इसी में नोट डाउन कर लीजिए। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ये देख लीजिए अच्छे से इसका आंसर पूरा अच्छे से नोट डाउन कर लेना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं यहाँ पर, ये हमारा खंड बा का है सोल्यूशन यहाँ पर। तो ये खंड बा को देख लेते हैं। आपका आगे पीछे हो सकता है, पहले खंड बा भी हो सकता है, फिर खंड आ भी हो सकता है, ठीक है। तो आप अच्छे से जाके पढ़ लीजिएगा, फिर देखना है इसका। तो क्या दिया गया है इसमें देख लीजिए अच्छे से क्या लिखा है। तो इसमें दिया है निर्देश कार्य अपने गांव या शहर में अथवा उनके पास में स्थित प्रमुख सामाजिक स्थानों की जानकारी निम्नानुसार संकलित कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर स्वास्थ्य व्यवस्था, बैंक, डाक और परिवहन, तो क्या क्या है इसमें नाम लिखना, तो यहाँ पर नाम लिख लीजिए, ये लिखे हुए हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर किसी भी राजीव हॉस्पिटल लिखा है तो यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, सरकारी हॉस्पिटल लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हॉस्पिटल सही नहीं लिखा है तो आप अच्छे से देख लीजिए, यहाँ पर अब दिख रहा होगा आपको, अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है यहाँ पर ये, तो इसको देख लेते हैं क्या दिया गया आपको। इसके दिया है अपनी पसंद के खेल जाने, ठीक है, अपने यहाँ पर लिखा है अपनी पसंद से खेले जाने वाले किन्हीं दो खेलों के नाम लिखिए। लिखते हुए निम्नलिखित बिंदुओं पर प्रोजेक्ट कार्य पूरा कीजिए तथा यह खेल आपको क्यों पसंद है, कम से कम दो कारण लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर दिए गए हैं इनके, तो इनको देख लीजिए अच्छे से। तो ये दिया गया क्वेश्चन, तो इसको पढ़ लेना, ठीक है। मैं यहाँ पर पढ़ के दिखा देता हूँ क्या है। तो ये आपको एक डायग्राम बनाना है, तो यहाँ पर बैट बना दिया, वो क्रिकेट के ऊपर लिख रहे हैं हम। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे, प्रत्येक ये लिखा है प्रत्येक ओवर में छः गेंदें होती हैं। कितनी गेंदें होती हैं? छः। तो प्रत्येक ओवर में छः बॉल होती हैं, एक ध्यान रखना। एक दिवसीय क्रिकेट में पचास ओवर का खेल खेला जाता है, ठीक है। ये दूसरा वाला पॉइंट लिखा हुआ है। इसके बाद तीसरा पॉइंट लिखा है क्रिकेट दो पारियों में खेला जाता है, ठीक है। तो ये आपके आंसर हैं इसके, तो ये लिख लीजिएगा अच्छे से। यदि कोई समझ में नहीं आ रहा है तो आप उसमें कमेंट जाकर पूछ लेना, तो उसका भी आंसर आपको दे दिया जाएगा। इसके बाद दूसरा खेल देखते हैं। दूसरा खेल क्या है हमारा? तो दूसरा खेल है हमारा फुटबॉल, ठीक है। दूसरा खेल क्या है? फुटबॉल है। तो इसको देख लीजिए फुटबॉल के बारे में। तो इस प्रकार से एक चित्र बना लेना फुटबॉल का, आपको यहाँ पर नाम लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये लिखा है, इसके बारे में लिख लीजिए अच्छे से, ठीक है। फुटबॉल का मैदान सौ पचास से लेकर एक सौ तीस गज तक आयताकार होता है। इसकी लंबाई को साइड लाइन बोलते हैं और चौड़ाई को गोल लाइन बोलते हैं, ठीक है। खेलने के कारण क्यों लिखना है, यहाँ पर देख लीजिए, खेल को पसंद करने के दो कारण, ठीक है, ये लिखे हुए हैं, यहाँ पर देख लीजिए, इनको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर आठ। तो शब्द पहेली को दिए गए निर्देशों के आधार पर भरिए, ठीक है। तो ये शब्द पहेली दी गई है और ये निर्देश दिए गए हैं, इस प्रकार से आपको भरना है इनको पढ़ पढ़ के, ठीक है। तो इनका पढ़ के भरना है, तो इसको पढ़ने से अच्छा है कि आप यहाँ से नोट डाउन कर लें। ये रहा इसका आंसर, तो ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। तो अच्छे से इसके आंसर हो जाएंगे। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ इसी प्रकार के प्रोजेक्ट कार्यों का सोल्यूशन चाहने हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।